Chhattisgarh के इतिहास में ऐसा पहली बार होगा जब Mata Kaushalya खुद छत्तीसगढ़ तीज मनाने के लिए पहुंचेंगी। Ayodhya से मिट्टी लाई गई है और उसी मिट्टी से Mata Kaushalya की मूर्ति तैयार की गई है। हम आपको सीधे उस मूर्ति की तस्वीर दिखाएंगे। आप देखेंगे कि बहुत ही भव्य तरीके से ये मूर्ति तैयार की जा रही है। Mata Kaushalya ने भगवान राम को अपनी गोद में लिया हुआ है। तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ मूर्तिकार पीलू राम साहू भी मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अ, इस मूर्ति को तैयार करने के लिए Ayodhya से मिट्टी लाई गई है, तो अगर ये विचार की बात करें तो किस तरह से ये विचार आया?
दरअसल, जैसे कि मान लो वहाँ Ayodhya में इतना भव्य मंदिर बन रहा है, जो पूरे मतलब विश्व में विश्व प्रसिद्ध मंदिर मंदिर बन रहा है। तो अब जैसे कि बन रहा है तो उसको देखते हुए हमारे जो कौशल्या माता जो है यहाँ की बेटी है, तो यहाँ की बेटी है तो इसका भी मतलब इसको भी अच्छे से क्यों ना मनाया जाए और ये कैसे मनाया जाए। तो तीज त्यौहार में Mata Kaushalya को यहाँ तीजा लिवा करके लाया जाए और लाने के बाद फिर मतलब तीजा त्यौहार Mata Kaushalya के साथ यहाँ के बेटियों के साथ मतलब तीज त्यौहार मनाएंगे, मनाना चाहिए, ऐसे सोच करके ये काम को किया जा रहा है। और ये मतलब हकीकत कहो तो ये Chhattisgarh में अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और ये केवल Chhattisgarh में नहीं, ये आपका पूरे हिंदुस्तान में ये बहुत अच्छा संदेश जाएगा कि देखो Mata Kaushalya का मायके कहाँ है ये किसी को पता नहीं था, मगर अचानक भयानक हमारे Chhattisgarh शासन भी इसको मतलब बहुत हाईलाइट करने का कोशिश किया है और कलाकार लोग भी बहुत अच्छे इसको मतलब आगे बढ़ाने का कोशिश किया है। ये अपने आप में गौरव की बात है और अपने आप में अद्भुत है ये।
अच्छा, अगर इस मूर्ति की बात की जाए तो ये मूर्ति तो लगभग तैयार हो ही चुकी है, कितना दिन और लगेगा पूरी तरीके से तैयार करने में और ये मूर्ति कहाँ जाएगी?
ये जो है अभी तो समझ जाओ ग्यारह तारीख के शाम रात तक इसको पूरा कंप्लीट कर दूंगा और उसके बाद फिर कंप्लीट होने के बाद ये सीधा मतलब वहाँ आपका kaushalya mata mandir आपका Chandkhuri में चले जाएंगे। और जैसे कि मान लीजिए इसका जो जितने भी साज श्रृंगार जो है पूर्ण रूप से Chhattisgarh वेशभूषा में रहेगा। मतलब ऐसे नहीं है कि मतलब इसको हम दूसरा टाइप का कपड़ा पहनाएंगे, इसमें सूता सुर्रा आपका कनी बनुरिया ये सारी चीज़ पहनाया जाएगा। और आपका बंधा है, साटी है, पैजन है और भगवान रामचंद्र जी को मतलब करधन है। उसके बाद में उसको नज़र ना लगे उसके लिए एक काजल का टीका भी लगाया जाएगा इसमें। ये अपने आप में अद्भुत रहेगा और अलग ही रहेगा। और ये जो है जैसे कि मान लो Ayodhya से मिट्टी ला करके यहाँ दिया गया है, यहाँ से टीम गया था, चार पांच लोगों का टीम गया था और टीम जा करके वहाँ राजा दशरथ के जो।
हवेली है, महल है, वहाँ से आदेश ले करके फिर मिट्टी ला करके फिर मेरे को सौंपा गया। इसमें आपका आपका तिवारी जी मतलब मेरे को ला करके दिए और एक चंद्राकर जी है, उसका नाम मेरे ध्यान में नहीं आ रहा है, मगर ला करके दिया और सह सम्मान दिया है मेरे को। और दे करके फिर मतलब मेरे को बोले कि आप मूर्ति बनाइए और दिल से बनाइए। तो मैंने इसको मैं ये समझा कि मेरा सौभाग्य है कि कम से कम मैंने Mata Kaushalya और श्री रामचंद्र जी की मूर्ति बना रहा हूँ। तो ये मेरा मतलब मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है कि ये काम करने में मेरे को ज़रा से भी तकलीफ नहीं हो रहा है कि मैं ये काम कर रहा हूँ, ये सीजन है फिर भी मैं ये काम कर, ऐसा नहीं लग रहा है मेरे को।
अच्छा, अगर मूर्ति की बात करें तो कहाँ-कहाँ से मिट्टी लाई गई है? सिर्फ Ayodhya की ही मिट्टी है या फिर इसमें Chhattisgarh की मिट्टी का भी इस्तेमाल हुआ है?
नहीं, ये तो मतलब Ayodhya का तो मिट्टी लाया ही गया है, प्लस वहाँ का भी मिट्टी आया है ना आपका Chandkhuri का, Chandkhuri का मिट्टी तो मैं स्वयं लाया हूँ और लाने के बाद फिर अपन Chhattisgarh की मिट्टी ला करके फिर इसको मतलब अपन मिला करके फिर ये मूर्ति को बना रहे हैं अपन।
तो बिल्कुल आप देख सकते हैं कि इस तरह से ये भव्य मूर्ति तैयार की जा रही है, जिसमें Mata Kaushalya ने भगवान राम को अपनी गोद में लिया हुआ है और भगवान राम बाल स्वरूप में नजर आ रहे हैं। और ये जो मूर्ति है ये 11 तारीख तक तैयार हो जाएगी और जो भगवान राम है वो भी यहाँ पर तीज मनाएंगे और Mata Kaushalya तो यहाँ पर तीज मनाएगी ही। तो इस तरह से यहाँ पर भव्य तरीके से आयोजन होगा, तीज को लेकर भी भव्य तरीके से आयोजन होगा और ये तमाम जो आयोजन है वो Chandkhuri के kaushalya mata mandir में किया जाएगा। कैमरामैन दीपक के साथ सुप्रिया पांडे, IBC24 raipur।